आनन्द, एक गुड मैनेजर, एक बहुत बड़िया मैनेजर रहें आनन्द, जो भगवान बुद्ध के यो सेवा करते थे और उनके भाई भी दे धंपत की गाथा नंबर 21, 22, 23 में आप देखेंगे एक जिक्र है मागंडिया का मागंडिया के जो पिता हैं वो बुद्ध से शादी करना चाहते हैं मागंडिया की, मगर बुद्ध कहते हैं कि जिस रात हमें बुद्धी प्राप्त हुई, उस रात हमारे सारे रागद्विश चलेगे, अब हमारे अंदर ऐसा कुछ नहीं है कि हम कहीं शादी करें या कुछ करें हमारे लिये तो अब निबान क्योंकि हमने प्राप्त कर लिया है और हम तो पके हुए अपने समय का पके हुने का अंतिया कर रहे है मागंडिया को ये बात बहुत बुरी लगती है और मागंडिया इसको अपनी इजद बेजयती से जोड़के रख लेती है मागंडिया का जो शादी है वो कोसांबी के जो राजा है उदियन उनसे होती है और गोसिदा राम करके वहाँ पर एक राम है यानि के उद्धान बगान है गोचित का है जो गोचितना राम बनवाया था उसका तो वहाँ भगवान बुद्ध आते हैं चारिका करते हुए राणी जो मागंडिया है वो भगवान बुद्ध से बदला लेने के लिए पूरी चालन चलती है राजा उदिन की एक राणी और भी है सामावती करके ये सामावती बड़ी अच्छी है सामावती को चल कपड से क्योंकि वो सामावती बुद्ध का प्रवचन सुनना चायती है तो सामावती को नीचा दिखाने के लिए मागंडिया बहुत सारी चालन चलती है ये मैंने उस कहानी में बताया आप 21-22-23 देखेंगे धंपत की तो आपको समझ में आ जाएगा तो एक वार राजा अधियन सामावती से बड़े प्रसंद होते हैं और पूसते हैं कि सामावती तुम्हे कुछ चाहिए तो मांगो मैं तुमसे प्रसंद हो तुम्हें बड़े अच्छे काम किये हैं तो सामावती कहती है कि भगवान बुद्ध यहां रो जाएं और यहां पर देशना दें तो वो खबर भिजबाते हैं कोसामी में जो गोसिता राम में जहां भगवान बुद्ध ठहरे हुए हैं कि भगवान बुद्ध जब तक यहां ठहरे हैं वो रो जाएं और आके देशना देए रगवान बुद्ध कहते हैं कि जो बुद्ध होते हैं वो बार बार नहीं जाते आनंद आएंगे आनंद देशना करेंगे तो आनंद को वहां के लिए एंगेज कर देते हैं आनंद वहां जाते हैं तो आनंद जब वहां देशना दे रहे होते हैं, तो देशना के बाद में, जो मागंडिया, जो सामावती है, सामावती के साथ में जो उसकी बहुत सारी सहलियां और साथियां हैं और जो उसकी ठाम करने वाली हैं, वो लगबग 500 करीब हैं और वो सब अपने उत्रासन, उत्रा से बंदे थे तो पांसो जो उत्रासन होते हैं यानि छोटे चीवर जो होते हैं छोटी चादर जो होती हैं उनको लेकर वो बहार चले जाते हैं राजा उद्यन को जब ये पता चलता है कि ऐसे ऐसे आनंद आये आनंद ने देशना दी देशना कि वो अच्छा मानकर खुश करक राणी समवति चादर तो उनको बड़ा ताजुब होता, ताजुब इस बात पर नहीं होता कर राणीयों ने अपनी ओड़भियां देती, इस बात को होता है कि आनन्द पान्सो पान्सो लेके चलेँ गए, तो फिक्कु है क्या हम चाड़ अनक lleva नहीं टो लालके चलेँ, उन्होंने राजा उदिन ने अपने मन में बात रखी, अगले दिन फिर आनंद आए, आनंद ने फिर देशना दी, देशना देने के बाद में राजा उदिन उनके पास आए और उन्होंने कहा कि आनंद आप चीवर का क्या करते हो, तो उन्होंने कहा कि हम चीवर अपने कर चादर बनाने की और फिर वो पूछते जब चादर बेकार हो जाती है तो चादर भी ей तो यहां पड़ा बना लेते हैं या 9 उसका जो कपड़ा नहाने के बाद जो पोशना होता है तौलिया होता है वो बना लेते हैं जो पर्दा और पोशना ख़राब हो जाता है फिर क्या बनाते हो तो राजा कहते हैं जो पाइदान में ख़राब हो जाता है तो फिर क्या बनाते हो तो कहते हैं फिर हम उसकी जो दिये भी कपला बेकार नहीं करते और राजा उसके जवाब से अतना खुश होता है कि पांच सो फिर आनंद को पांच सो चीवर और दिता है ताल में अब पांच सो चीवर लेके वहाँ से आते हैं ये जो राजा उधियन की कहानी है ये आज भी दिल्ली और दिल्ली के आसपास की घटना है दरसल जो दिल्ली के अंदर जो कैलास पबबत है उसको कलेस पबबत बोलते हैं दरसल मागंडिया का और सामावती का जो जगड़ा हुआ था वो यही ज़ा यही वो टेरेटी थी यही वो चीज़ थी इसलिए इस परवत को पलेस परवत बोलते हैं बाद मैं इसको केलास परवत बोला किया यहां असोक ने एक सलालेक बनवाया हुआ है वो सलालेक आज भी यहां रखा हुआ है लोहे के जाली में जैसा आप देख रहे हैं यहां पर दो बुद्धभिहार भी हैं आपानी बुद्ध बिहार है और एक जो बरुवा भिक्कू हैं उनका भी बुद्ध बिहार है और इस केलास पबबत के बरावर में केलास कालोनी बन गई यानि कलेस कालोनी बन गई है और यहाँ आप अगर देखेंगे तो एक यहाँ पर राजा उद्यन का कोसांबी का जो ना उस लक्षा गया का सामावती लखा गया सामावती लखा से समाल खा बड़ा हुआ है। जो सामाबदी जो लखी गई उसकी जगे है और जो ये सामापुर है उसका एक नाम बना समयपुर करके बना और राजा उद्यन का जो नाम है वो उद्दंद खेड़ी करके भी एक जगे है वहाँ जो मध्यप्रदेस में आती है और सौनी पत के पास में एक कुमाशपुर है जिसको कमाशपुर बोलते हैं कमाशपुर में एक सतीफठान का सेंटर भी है जो कमाशपुर में भगवान बुद्ध आये थे जिसमें कमाशपुर सुथ दिया था उसी समय जब भगवान बुद्ध आये थे जब ये मागंडिया ने अपनी साधी के परस्ताव के लिए उसके मावापने कहा तो कमासपुर में थे उस समय तो कमासपुर का एक सुत भी है जहां भगवान बुद्ध ने बताया कि 7 दिन के अंदर भी हरियाना पंजाब के लोग मुक्त हो सकते हैं ये पूरी पूरी आनंद की कहानी है आनंद बहुत बड़िया करेक्टर है आनंद की और बी कहानिया है मैं धीतर करके आपको बताता रहूँगा धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद भगवतो वरहतो सम्हा संबूता सक्ष बुद्ध थम्षर इतना राइट है डच्चामी धंमं सर्णं डच्चामी जंगं सर्णं डच्चामी बूदं सर्णं गच्छामी तम्मं सेनं गच्छामी जंगं सेनं गच्छामी बूदं सेनं गच्छामी तम्मं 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 गच्छामी तम्म झाल